आज दिल चाहरा है कि मुझे वेल्कम बैक ना कहना पड़ता तो क्या बढ़ाना सिंप्ली बात तो यह है कि आज शो तो हो रहा है और जाहर है आज के बाद भी शोज होंगे हम हसेंगे भी गाएंगे भी वोलेंगे भी जिन्दगी है और जिन्दगी गुजर जाएगी गुजर तो जाएगी तेरे बगएर भी लेकिन बड़ी उदास बड़ी बेक करार गुजरेगी वो नहीं थे लेकिन इसके बावजूद थे वो नहीं हैं लेकिन इसके बावजूद हमेशा रहें यहां इस सिफ पे कोई भी ऐसा नहीं है जिसकी जिन्दगी को मेजे सर्थ हां साथ ने इंफ्लून्स ना किया तो चाहे मैं हूँ चाहे वो सल्मान भाई हूँ मेदी साहब हूँ कराम मेदी हूँ या फैसल लतीफ आप दोनों हज़राइस असलाम लेकूम कैसे हैं आप तो देन बहुत साइड है लेकिन साथ साथ एक बात की हुशी है कि आवाज वो है जो सद्धियों तक रहनी है हम शायद न रहें हम नहीं रहेंगे लेकिन खान साथ की आवाज रहेगी उनकी आवाज तो अमर हो जाए अमर बिलकुल अमर है मैं समझता हूं कि जब तक उनके सुनने चाहने वाले हैं वो भी जिन्दा है उनके साथ जिन्दा है एकराम हम आप से शुरू करते हैं सब लोग ये कहते हैं बहुत मुस्तनब कहते हैं बहुत उसुख के साथ कहते हैं आपके आवाज में बहुत मेंधी हसन है मैं ये कह रहा था आवी साय से और मैं ओनेयर कहना चाहता हूं इस बात को मेंधी साथ को बहुत लोगों ने गाया और सभी गाते हैं हम सब गाते हैं मेरे खाले बाद रख़ अकराम में ऐसी अजवानी साथ का टॉन जोppen आए यह अल्ला की दे यह कोई बना नहीं सकता यह अल्ला की दे अगर गाम जाए फड़ा सुपर जाए अप्यों सब्सक्राइब अप्यों सब्सक्राइब हाँ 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 मैं किसे जीता हूँ हाँ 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 मुझी ने का मुझे कुछ शौक नहीं मुझी ने का मुझे कुछ शौक नहीं बस वक्त गुजारा करता हूँ कुछ देर उलजकर जादों मैं दुजियां से कनारा करता हूँ मरता भी उसे के खातिर हो मैं जिसे लिए जीता हूँ शायद के कभी मिल जाओ कहीं मैं जिसे लिए जीता हूँ क्यों पूछते हो क्या तुम से कहो मैं किसे लिए जीता हूँ शायद के कभी मिल जाओ कहीं मैं इसे लिए जीता हूँ मैं हूँ के शुलकता रहता हूँ बुझता भी नहीं जलता भी नहीं दिल है के तरपता रहता है रुकता भी नहीं जलता भी नहीं जीने के तमना में तेरे चुकी तेरे किसे लिए जीता हूँ शायद के कभी मिल जाओ कहीं मैं इसलिए जीता हूँ क्यों पूछते हूँ क्या तुल से कहूँ मैं किसे लिए जीता हूँ शायद के कभी मिल जाओ कहीं मैं इसलिए जीता हूँ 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 मेरबनी आया है आप आरामसे स्मी माइप नो मॉलें को और इशुनी हाँ हमारी जो महपत है शुब्स मुझे इनी इतीजिता है कि मैर क्या कर जाता हूं क्या हो 0k लिस पूछ उनके मैरबनी रहता हूं उनकी नाम की बरकते हैं मैं वह बड़े मज़े के बापका हूँ कि मैंने इंसे पूछा मैंने इक्रामभाई से कहा कि एक गीत है एक हुसन की देवी से मुझे प्यार हुआ मैंने का वो गाली जाए कहने लेगा यार मैं नहीं गास सकूँगा क्योंकि अभी एक ही दिन तो हुआ तो बड़ा मुश्किल एविन यह भी गाना यह तमाम के तमाम लोग जिया मौजूद है यह सब के सब हांसाब से प्यार करते हैं हम जो कुछ भी सुना रहे हैं जो कुछ भी कर रहे हैं आज सिर्फ उनका सदका उनके अधिदत है इसके लावा कुछ भी नहीं फिर्मसदानेश्च कब तक हमारे साथ लाइन पे बहे हैं लाहुर से आए उन से बात करते हैं असलाम अलिकूम निश्च जी केसी हैं आप हलो ऑलो असलाम अलिकों निश्च जी असलाम अलिकूम साहिर लोधी बोल रहा हूं जी जी बिल्कुल बिल्कुल बहिष्ट का गाना है आप ही की फिल्म बहिष्ट का गाना है और नदीम साहब पे पिक्षराइज़ जी अच्छा जी प्लीज कहिए बाब बात कीज़े ठी रिखिए की की जी जी अच्छा जाल सहाँ जी थे बिल्कुल भोल्érica की एंवास बिल्कुण जी ती मैं गिजी ती जी दी मैं आख गी दी मैं आख एम हैसाँ शाब ए हिस वसे this a is a great singer or government was as a human being is it´s एक डाउन तू अर्थ परसंट जो वाकिए एक आर्टिस्ट आग्मी की की तर्टरमेंट का एक खाफ क्वालड ही होती है कि उसमें खुरू तकफर या उसमें बदमिजाब नहीं होता जिस्ता एक डॉक्टर को पॉलाइट होना चाहिए पन्कार भी रूख की जहन की और असाथ की बहुत सारी बिमारियों का इलाज होता है हासा और पे सिंगर तो मैं दिया संसाथ ऐसा एक तक हमारा जो हम खोड़ चुके हैं और ऐसे अगेसा नुक्सान हुआ है हमारे जिसकी तलावी नहीं एक नाकाबले तलावी नुक्सान है हमारी यादों में बदाहों के दिलों में लोगों के कानों में मौसीदी की दुनिया में वो शक्त कभी भी मर नहीं सकता हमेशा जिंदा रहेगा अप्रिशाब भी उन्हें बहुत अप्रिशेट किया है और अपने रिलिजिन के इसाथ से दो निगा है कि मेदी असन के दरे में बज़वार गोलता है और किसी को शैर्णशाय गदल और किसी शैर्णशा का खिदाब भी दिया जाता है जब उसमें वो क्वालेडिज होती है वो अथाथ होते हैं कोई बादशाय ऐसे नहीं बज़ता तुब को रफ्रामेन ऐसे नहीं होता अल्ला काला ने उन्हें जो मकाम दिया उदा का अता करता था और अपने मदाओं में अपने जाने वालों में मौसी ती दुनिया में ऐसी बिरानी सणा गया उसके पारे में कहूंगी जितने पुरानी मेंदे शेथ सब कुछते जाते हैं कहiejं से आबे बखाय द्वाम लाएंसाथी बादियस जैसा कुछ जैसा कुल और सिंगर यूथ Newkharm Ahmed के लिए एक आइक्वानिक पस्निलिटी हैं, हम उनको खोचुके हैं, हमार यादों में रहेंगे, खुदा उनके जिल्लक नसीब करें, मैं लियस अग्रेज की दर्ट। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने का, I agree 100% आपने जो कुछ भी कहा है, आइक्वानिक हैं वो, रही बगाय दवाम की बात, जिसम है के चला गया, आवाज है, के बागी है, I think, आने वाले दो हजार साल या पचास हजार साल ही, मेहदी हसन को हम से और वक्त से नहीं चीन सकते, क्योंकि मेहदी हसन एक आवाज का नाम नहीं है, मेहदी हसन, मेहदी हसन, मेहदी हसन हमारे सर परस्त है, एक इंस्टूशन है, एक इंस्टूशन है, एक इंस्टूशन है, और हम सब के लिए गाइडन्स है जब तक उनका काम और इन्शालला उनका काम बहुत सालों तक जिन्दा रहेगा और फैसल आपकी भी मुलखात है मेरी मुलखात रहे नफीस शख्सियत बड़े हमबल से यह नहीं पता चलता था कि इतना बड़ा बाद्शा आप से बात कर रहा है मैंने वो सेख़्ुआ करके रखावा है मेरी मेरी नया नया जब गाना शुरू किया था उस वकार्ड में लिखा है के और नए उबरते वे गजल, बुलुकार, सल्मान, अल्वी शुरू करेंगे तो मुझे कहा किया था मेरी साफ हूंगे नहीं तब आप गईए मैंने का था हूंगे तो मैं गाऊंगा शुरू किया मैंने और मुझे नहीं मालूम कि वह स्टेज के बड़ा पीछे उन बैठे वे थी अगर मुझे पता हो तो शायद मुझे गाया दिया उठके आये दो गजले मैंने गाई थी आकर मुझे गले लगाया सिर्फ इतना का सीखो मगर अच्छा गाया तुमने और सीखो मेरे लिए तो बस वो बहुत था एक चोटा सब्रेक है आप से मिलते हैं प्रेक के बाद जाना कहीं नहीं नहीं रहिएगा अभी फैसल है कुछ और मैमान है आपकी कॉल्स है अगर आप कॉल करना चाहते हैं खासाप के बारे में कुछ कह करना चाहते हैं तो फ्रीज कहिए अगर मैसेज करना चाहते हैं और सिर्फ यह कहना चाहते हैं के खासाप अपना मैसेज लिखिए इसके बाद स्पेस दीजे नहीं नाम लिखिए और सेंड़ टू-436 आप से मिलते हैं ब्रेक के बाद नहीं करने बाम VIDम यह भाद सेंड़ सेंड़क मैसे एंवाद बानिया